हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को आदाब और सभी को जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? यस, आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं जो अपना पार्ट वो है अपने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे थे। अब हम लोग क्या करेंगे, अब मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस पे चलेंगे, जहां पर ऐसे क्वेश्चंस जो एग्जाम में आ चुके हैं और आने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। सो अंकुर, अदी, Shivanshu, then we have we math, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सब लोगों को welcome. Let's start with the session. तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है वो है ये। The question is कि the solid waste is also known as dash. अगर मैं ठोस अपशिष्ट की बात करूं तो इसको सर आप किस नाम से जानते हैं? अब देखिए, हम लोग जब भी वेस्ट की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में थ्री आर्स आते हैं। अब वो थ्री आर्स क्या है जरा वो भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि एग्जाम यहाँ से पुटअप करता है। थ्री आर, जहां पे आर का मतलब हो गया रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल, राइट। अब बेसिकली है क्या कि हम लोगों के घरों से सर बहुत सारा वेस्ट निकलता है, सेम चीज फैक्ट्री से भी हो गया। तो ये जो हम लोग वेस्ट की बात कर रहे हैं, अब ये वेस्ट में सर होगा क्या, आपके सामने एक इमेज लगी हुई है जो सॉलिड फॉर्म में आपका जो वेस्ट प्रेजेंट है इसका कुछ तो नाम होगा। सो let us सी वो नाम क्या है। तो वर्षा, अंकुर, मिस दिक्कत परेशानी, फटाफट से बताओ इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो आप लोग जितने भी यहाँ पर आंसर्स दे रहे हैं उन आंसर्स में से हमारे पास जो पहला ऑप्शन देखा वो सर हम लोग सीधे टिक कर देते हैं, but please remember there is a difference between sedge and sludge. तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या है गुरुदेव, यहाँ पे जो आंसर है वो है स्लज, यानी कि जो सॉलिड वेस्ट होता है जो आपके सामने प्रेजेंट है अंकुर, वर्षा, शिवांशु, सब लोग याद रखिएगा, ये सॉलिड वेस्ट एक्चुअली स्लज कहलाता है। तो जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ जाने से शिवांशु बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, the anti particle of electron is dash. अब देखो <coughs> हम लोगों को पता रहना चाहिए फंडामेंटल पार्टिकल्स क्या होते हैं। तो अगर मैं फंडामेंटल पार्टिकल्स की बात करूं, फंडामेंटल पार्टिकल्स, इनको हम लोग मौलिक कण के नाम से भी जानते हैं। तो जो मौलिक कण होते हैं सर, फंडामेंटल पार्टिकल्स, वो कौन से हैं? We know that they are electron, proton and neutron, right. लेकिन अब मैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की बात करूं, ये तो सर आपके फंडामेंटल पार्टिकल्स हुए, यानी कि मौलिक कण। अब यहीं पे सर अगर आपसे नॉन फंडामेंटल पार्टिकल्स की बात कर ले तो वहां पे आप किसकी बात करेंगे? Anti neutrino, right. And अब यहाँ पर देखो अदी हमारे सी के साथ जा रहे हैं, शिवांशु सी के साथ जा रहे हैं, मिस दिक्कत परेशानी सी के साथ है। आप लोग इसका मतलब आंसर दे रहे हैं अल्फा पार्टिकल, राइट। लेकिन मैंने आप लोगों के लिए ना सामने कुछ इमेज भी लगा रखी है, तो देखते हैं आपके यहाँ पे आंसर चेंज होते हैं कि नहीं। सो अंकुर और जितने भी लोग यहाँ पे प्रेजेंट हैं, फटाफट से मुझे बताइए आपको क्या लगता है इसका आंसर क्या होना चाहिए, थोड़ा जल्दी प्लीज।
और इमेज आपके सामने है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पे एंटी मैटर के लिए कुछ इमेज अगर शो कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली यहाँ से कुछ एक्सप्लेन करना होगा। तो देखिए यहाँ पर जो प्रेजेंट है दिस इज पॉजिट्रॉन, राइट, इधर एंटी प्रोटॉन। अब मैं अगर एंटी प्रोटॉन की बात करूँ, अगेन क्या हो गया sir? Again if I talk about anti proton, please याद रखिएगा ये आपका नॉन फंडामेंटल पार्टिकल है, गैर गैर मौलिक कण है। तो इस वाले पार्ट पर अगर मैं जाऊं तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है मुझे पॉजिट्रॉन, सर आंसर यहाँ पर जो सही होगा वो सिर्फ और सिर्फ ए है। लेकिन यहाँ पे किसी ने भी ए आंसर नहीं दिया था, शिवांशु बाबा ने अब ए आंसर दिया है। तो सभी लोग प्लीज याद रखिएगा यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा, the correct answer is A. तो यहाँ पर रविंद्र ने आंसर दिया है, उसके बाद वी मैथ, ठीक है। सो गुरुदेव यहाँ तक हो गया। अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है ये, the depletion in the ozone layer is caused by dash. So talking about the depletion of the ozone layer, अब यहाँ पे सर थोड़ा सा हम लोग एनवायरमेंट वाले पार्ट पे चलते हैं। तो शिवांशु, मिस दिक्कत परेशानी, सुमन, अधि, ओके। अब इस वाले आंसर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे विपिन बेटा प्रोटॉन जो आप आंसर दे रहे हैं ना, वो आपका प्रोटॉन क्या हो गया सर, वो fundamental particle sir, that is not the answer. हम लोग यहाँ पे गैर मौलिक कण की बात कर रहे थे। शिवांशु और चॉकलेट डन, लिख लो एक और। तो वर्षा यहाँ पे सी के साथ है, सुमन ए के साथ। एक बार देखते हैं, देखिए ओजोन लेयर, इसके बारे में जरा समझा जाए तो जब मैं सर ओजोन की बात करता हूँ तो यहाँ पे सर हम लोग ट्राई एटॉमिक फॉर्म की बात करते हैं, किसके, ऑक्सीजन के ट्राई एटॉमिक फॉर्म की, that is I am talking about O three. अभी कहाँ प्रेजेंट है? तो सर अर्थ के पास जब सन से यूवी रेज आती हैं तो हम लोगों को जो यूवी रेज से बचा के रखती है वो कौन सी लेयर है सर, वो आपकी ओजोन ही है, राइट। और ये जो ओजोन है सर, इसकी चौड़ाई जो मापी जाती है ये भी हम लोग अच्छे से जानते हैं, ये मापी जाती है बेटू किसमें, डॉब्सन में, ये भी हमको क्लियर है। बट द थिंग इज कि सर ये ओजोन लेयर को डिप्लीट कौन कर रहा है, तो यहाँ पर सर आप देख रहे हैं मैंने कुछ मेंशन कर रखा है, what are they, chlorofluorocarbons. अब ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स है कहाँ से निकलते हैं, तो अपने जो रेफ्रिजरेटर्स हैं या फिर मैं एयर कंडीशनर्स की बात करूँ तो रेफ्रिजरेटर्स, एयर कंडीशनर्स ये जनरेट करते हैं CFCs which actually depletes this ozone layer. और ओजोन लेयर के डिप्लीशन की वजह से क्या होता है कि सर जो आपका यूवी रेज है वो ईजिली अर्थ तक आते हैं और इसकी वजह से हमारे साथ अलग अलग टाइप के इश्यूज होते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पर टर्म की बात करें तो क्या आंसर होगा, the correct answer is going to be of CFCs, यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपका सही उत्तर होगा। सनोज कह रहे हैं कि आवाज कम आ रही है, सब लोग एक बार मुझे कंफर्म करना क्या आवाज कम आ रही है। वी मैथ कह रहे हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओ थ्री से रिएक्ट कर, ओके यस, तो यहाँ पे द आंसर इज सी. तो गुरुदेव एक बार मुझे सब लोग कंफर्म करेंगे आवाज क्या ठीक आ रही है। पारुल, सनोज, अगर आवाज का इश्यू है तो एक बार टीम से बात करूँ। चलिए सर, तो यहाँ पर हो गया क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अब मैं नाइट्रस ऑक्साइड्स की बात कर लेता हूँ, इससे सर क्या समस्या होती है। तो अब यहाँ पर एक और चीज याद रखेंगे, अगर मैं नाइट्रस ऑक्साइड्स की बात करूं सर, इसकी वजह से जो समस्या आती है वो है एसिड रेन।
यानी क्या, अम्लीय वर्षा। अब पेपर में कैसे सवाल पूछता है, तो पेपर में सर आपसे घुमा फिरा के स्टेटमेंट वाइज कैसे पूछ सकता है कि मार्बल कैंसर किसके कारण हो रहा है, सर अम्लीय वर्षा किसके कारण होती है, तो सर वहां पर नाइट्रस ऑक्साइड या फिर हम लोग सल्फर डाइऑक्साइड की बात करते हैं। तो जब ये मॉइस्चर रिएक्ट करेगी तो क्या बना देगी सर, ये बनाएगी नाइट्रिक अम्ल यानी कि नाइट्रिक एसिड। और ये नाइट्रिक एसिड जब हमारे ऊपर गिरेगा तो हमारे लिए समस्या खड़ी करेगा, राइट। तो यहाँ तक सॉर्टेड है। इसके बाद सर कार्बन डाइऑक्साइड वो तो नेचुरली सब प्रेजेंट है ही एनवायरनमेंट में। अब यहाँ पे सर कितनी परसेंट प्रेजेंट है ये भी एग्जाम में पूछा गया है, तो सभी लोग याद रखेंगे। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है सर ये होती है 0.03% हमारे एटमॉस्फेयर में, कुछ किताबों में 0.04 भी दे रखा है। देन मीथेन की बात करें तो मीथेन सर जो आपकी marsh gas, field gas, paddy gas इनके नाम से जाना जाता है। अगर मैं केमिकल फॉर्मूला की बात करूं तो वो क्या हो जाएगा, CH4। ये हो गया। चलो सर इसका मतलब यहाँ पे क्लियर है, तो यहाँ तक तो सर समझ में आया, तो राहुल ये भी क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, जब पानी स्वयं किसी तत्व या खनिज के साथ रासायनिक रूप से जुड़ता है तो उसे क्या कहा जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स की बात करूं तो यहाँ पे देख रहे हैं water molecule. So basically when water itself combines chemically with some element or mineral, it is called what? Is it carbonation, desalination, hydration या oxidation? What do you think? Paddy gas के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल। सो अंकुर बिल्कुल सही। अब बाकी लोग वी मैथ कह रहे हैं सर हाईली इन्फ्लेमेबल है, बिल्कुल सही कहा आपने। सो तिवारी सृष्टि ओके। अब फटाफट से इसका आंसर दो, इसका आंसर क्या होना चाहिए? तो जब पानी स्वयं किसी तत्व या खनिज का रासायनिक रूप से जुड़ता है तो उसको कुछ तो बोला जाता होगा। अब देखो यहां पर अगर आपको आंसर नहीं भी पता तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं सर ऑप्शंस के साथ भी जा सकता हूं। मैंने हमेशा बोला इस वाले पार्ट में, अब सर कार्बोनेशन वाले पार्ट से तो कुछ मतलब हुआ नहीं, यहाँ पे सीधे सीधे मुझे क्लिक करता है कि सर यहाँ पर जो टर्म होगा वो क्या हो जाएगा, हाइड्रेशन। सो हाइड्रेशन ये वो फॉर्म हुआ जहां पर हम लोग क्या करें कि आपके जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं ये water itself combines chemically with some of the elements और mineral which is actually known as hydration. तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला, ओजोन में क्या शामिल है? सिर्फ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, हाइड्रोजन कार्बन या फिर ऑक्सीजन और कार्बन। अब इसके बारे में हमने डिस्कस किया। हेलो उमाशंकर, तो वर्षा का आंसर डी था, सुमन आंसर डी डी के साथ जा रही थी। इसका आंसर उमाशंकर बिल्कुल ठीक, ओ कोई बात नहीं Nilesh it's okay. So hydration Akanksha आपका बिल्कुल सही आंसर था, वेपन बी के साथ जा रहे हैं, Rahul is going with C. So Tiwari Srishti Rahul, बाकी लोग Ankur is going with B कि सर ऑक्सीजन नाइट्रोजन। देखो मैंने अभी अभी आपको समझाया, इसमें टेंशन लेनी ही नहीं है। सिंपल सा फंडा है कि यहाँ पे आकांक्षा, कुलश्रेष्ठ, विपिन गॉड, शिवांशु, उमाशंकर, राहुल, स्नेहा, ओके। अब गुरुदेव एक बात बताओ, अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया जब मैं ट्राई एटॉमिक फॉर्म की बात कर रहा था, क्या बोला था कि ओजोन में सर आपका क्या प्रेजेंट है, सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन, तभी तो O3 बोला था। जब O3 प्रेजेंट है, मैंने जानबूझ के यहाँ पर इमेज भी लगा रखी है कि आप कहीं कंफ्यूजन क्रिएट ना करें अपने दिमाग में। तो वर्षा, स्नेहा, राहुल, विपिन, आकांक्षा, प्लीज सब लोग याद रखेंगे it is actually O3। जब O3 है तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, सिर्फ ऑक्सीजन। तो the correct answer is going to be your answer number A, that is oxygen only. तो the correct answer is option number A. Next अगला क्वेश्चन, ये तो सर वो सवाल है जो हर किसी को आता है, यहाँ पे तो हम गलती करने ही नहीं वाले। तो प्रश्न क्या है, ट्रांजिस्टर उद्योग में व्यापक अनुप्रयोग वाले दो तत्वों के नाम बताइएगा। तो name the two elements that we find application the transistor industry. तो ट्रांजिस्टर में सर किसका इस्तेमाल करते हैं? अब यहाँ पे सर हम लोग अच्छे से जानते हैं किसकी बात हो रही है। सर यहाँ तो बात हो रही है सेमीकंडक्टर की। सो शिवांशु बाबा कह रहे हैं अच्छा कमेंट लेट आ रहे हैं, हाँ हो सकता है शिवांशु कि कमेंट्स तो लेट आ रहे हो, वही मैं वेट करता हूँ एक्चुअली थोड़ी देर के लिए। सो शिवांशु का ए आंसर आया, तमन्ना ए के साथ जा रही हैं, आकांक्षा ए के साथ हैं, राहुल ए के साथ जा रहे हैं, वी मैथ ए के साथ हैं, पारुल ए के साथ हैं। बच्चे का भी बच्चा है, इन्फेंट क्वेश्चन है शिवांशु ये। सो पारुल, संयोज आ, बिल्कुल सही। आ, किसकी बात कर रहे हैं? Silicon germanium, true. तो यहाँ पे सर हम लोग जो टर्म यूज करेंगे ये किसकी बात कर रहे हैं? सेमीकंडक्टर। और हम लोग जिस सेमीकंडक्टर की अगर बात करें तो सर हमारे दिमाग में अच्छे से सेट है क्या, यहाँ पे जो आंसर होगा that is silicon and germanium. The correct answer option number is true. तो स्नेहा, सुमन, अंकुर, चंदन, पारुल, पूरी की पूरी गैंग सही है। तो सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिलिकॉन और जर्मेनियम। अगला प्रश्न, प्रश्न है निम्नलिखित में से किसे भूरा कोयला भी कहा जाता है? Which of the following is also known as brown coal. अब इसका आंसर बताइए sir. So Akanksha, Rahul, Vipin, true. So Shivanshu फटाफट से। अब सर ये जब कोयले की बात करें तो मैं कोल्स पे थोड़ा सा डिटेल में चलूंगा, यहाँ पे ना मुझे कुछ समझाना भी था। तो ब्राउन कोल कौन सा है सर? चार ऑप्शन है हमारे पास, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, कोक और लिग्नाइट। तो अंकुर ए के साथ हैं, शिवांशु बाबा बता रहे हैं कि सर 91 मेटल्स होते हैं, 7 मेटलॉइड्स हैं, 20 उसमें से नॉन मेटल्स वाले पार्ट है। बढ़िया, शिवांशु बाबा हमारा एक्सपर्ट हो चुका है लड़का, बढ़िया। सो, आकांक्षा कह रहे हैं लिग्नाइट, राहुल कह रहे हैं डी, हिमांशु पूछ रहे हैं सर न्यू वेजेस कब से स्टार्ट हो रहे हैं बालों के अलावा। तो यहाँ पे हिमांशु आप ना एक बार सपोर्ट टीम से एक बार पूछ लेना ना, वो आपको अच्छे से बताएंगे इसका। बाकी फिर आप कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं एक बार टीम से पूछ के उस पर रिवर्ट करता हूँ। So Nilesh is going with D, Sneha A के साथ जा रही हैं, अंकुर डी के साथ। आप देखो सर ऐसा है कि पहले तो मुझे समझ में आना चाहिए जब मैं कोयले की बात करता हूँ तो कोयले की कैटेगरीज कौन कौन सी होती हैं। तो इसकी सर चार मेन कैटेगरीज हैं, सब लोग ध्यान सुनेंगे। कौन कौन से? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और चौथा होता है पीट। कौन से होते हैं? ये चार कैटेगरीज हैं, जिसमें से आपसे अगर पूछे सबसे ज्यादा कार्बन का परसेंटेज किसमें होगा, तो सबसे ज्यादा जो परसेंटेज है वो सर होता है एंथ्रासाइट वाले पार्ट में, राइट। तो ये मैंने सीक्वेंस ऑर्डर में लिख दिया, जहां पे आप लोग सीक्वेंस ऑर्डर याद कर सकते हैं। हेलो दिलीप, याद करने का तरीका क्या है? आप बस स्टार्टिंग के लेटर्स देखो, ए बी एल पी। तो डिक्शनरी के फॉर्म में जाएंगे तो सबसे पहले क्या आता है, A B C D E F G H I J K L M N O P. So this is the trick. इस ट्रिक का इस्तेमाल करते हुए आप लोग याद रख सकते हैं कि कार्बन का परसेंटेज के अगर मैं सीक्वेंस ऑर्डर में लगाऊं इस कोल के पार्ट को तो कैसे होगा। तो सबसे जो बेस्ट क्वालिटी का कोल होता है, पारुल यादव बिल्कुल सही कहा आपने, वो बेस्ट क्वालिटी आपको मिलेगी एंथ्रासाइट में।
तो याद करने का तरीका मैं फिर से रिपीट कर देता हूं क्योंकि अपने पास हर चीज की ट्रिक है। तो यहाँ पे गुरुदेव जो ट्रिक है वो ये है, ए बी सी डी वाला सीक्वेंस ऑर्डर आप रखिए डिक्शनरी वाले फॉर्म में। तो सबसे पहले ए आएगा, फिर बी, फिर एल, फिर पी एंड सो ऑन। सो यहाँ पे सर आपसे पूछा ब्राउन कोल कौन सा होगा, तो ब्राउन कोल वाला जो पार्ट है वो क्या है आपका लिग्नाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर है। So has the least concentration of carbon, बिल्कुल सही। तो सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन इसमें और सबसे कम जो कंसंट्रेशन होगा वो आपका पीट में। एक एक बच्चा टैलेंट है, तो नीलेश बाबा, पारुल, पूरी की पूरी अंक जहां बना तो सिगरेट हो। और उच्च क्वालिटी का जम्मू एंड कश्मीर, अरे वाह चंदन, परफेक्ट। सो इतनी चीज क्लियर हुई, तो सिटीजन सी के साथ थे, तो ये सर हमारा पार्ट सॉर्टेड हुआ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है आपके सामने ये, बायोगैस का प्रमुख घटक कौन सा है? The main constituent of the biogas is dash. अब सर इस पे आ जाते हैं, बायोगैस की बात हो रही है। सो साइंस में से एक क्वेश्चन था जो हमारा राइट ओके। तो देखो सिंपल सी बात, जब हम लोग sir fear and fight flight की बात करते थे शिवांशु बाबा याद है, तो उसमें आपका कौन सा पर्टिकुलर हार्मोन काम करता था? एड्रेनलिन वाला पार्ट होता था, याद है, जो सर इमरजेंसी रिस्पॉन्स में हेल्प करता था। खैर, तो शिवांशु यहाँ पे बी के साथ जा रहे हैं, उमाशंकर बी के साथ जा रहे हैं, Rahul is going with B, Akanksha B के साथ, यस। तो यहाँ पे सर जो मेन कंस्टिट्यूएंट है बायोगैस का डेट इज मीथेन, जिसका फॉर्मूला है सी एच फोर, और इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है, यहीं पे लिख लेते हैं एक बार। तो इसका जो नाम है सर वो क्या हो गए, marsh gas, field gas, paddy gas, right. So even green house gas, ये सारे के सारे नाम हैं इसके। तो सुमन, रोहित, स्नेहा, अंकुर, दिलीप, वर्षा, पूरी की पूरी गैंग बिल्कुल सही जा रही है, सही आंसर होगा यहाँ पे मीथेन। अगला प्रश्न बेटू, अगला प्रश्न है यहाँ पे यस एम। नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपके सामने ये, हमारे शरीर का जो पीएच वैल्यू होती है वो किसके बीच में लाई करती है? जल्दी please. So the pH of human body is between dash. तो सर 6.7 से 7 के बीच में, 7.35 से 7.45 के बीच में, 8 से 9, 4.5 से 5, क्या लगता है क्या होना चाहिए? अब देखो हमारी जो बॉडी है तो वो कहीं ना कहीं sir slightly basic in nature है। अब जो मैंने आपको आंसर दिया इससे आप लिंक कर पाओगे, तो मैंने बोला स्लाइटली बेसिक है, तो अब स्लाइटली बेसिक है तो सर अगर इस वाले पार्ट पे जाएंगे तो ये तो आपका सर एसिडिक नेचर शो कर रहा है, है ना। इसी प्रकार से आकांक्षा देखो पता है क्या ना, ये पेपर में जब ब्लड पूछता तो हम लोग बहुत आसानी से लगा देते हैं आंसर। दिक्कत आती है कि भाई साहब ये हमारे शरीर का पूछ लिया तो हमारी बॉडी की पीएच वैल्यू क्या होगी, और एग्जाम में ऐसे पूछता है। सो, बिल्कुल ले सकते हैं अंकित, यही क्वेश्चन है जो घूम फिर के आते हैं। तो यहाँ पर ना yes this is for you. So अब गुरुदेव जैसे मैंने यहाँ पे बात करी, अब इधर आ जाऊँ तो सर ये क्या है, ये तो एसिडिक नेचर है। तो हमारा जो शरीर है वो स्लाइटली बेसिक होता है, यानी 7.35 से लेकर 7.45। सिमिलरली अगर रक्त की बात कर ले अंकित, दिलीप, पारुल, तो अगर आप रक्त की बात करेंगे, यानी कि अगर आप ब्लड की बात करते हैं, तो ब्लड की पीएच वैल्यू आपको याद रखनी है, दैट इज 7.4। ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, घुमा फिरा के कैसे पूछ सकता है। तो राहुल, आकांक्षा, विपिन, एम, सब लोग याद रखिएगा। क्या होगा answer? The correct answer is going to be 7.5 to 7.35 to 7.45। यानी कैसा होगा ये सर, हमारा जो शरीर है वो हल्का सा कैसा होता है, क्षारीय होता है। क्षार बोले तो इंग्लिश में कहते हैं बेसिक। चलिए सर ये भी सॉर्टेड है। अगला प्रश्न सर, कोका कोला का जो खट्टा स्वाद आता है वो किसकी उपस्थिति के कारण आता है? सो यस, ठंडा मतलब कोका कोला। तो सनोज कह रहे हैं सर थोड़ा सा साउंड इंक्रीज करना है, एक बार मैं कह देता हूँ टीम से, तो एक बार वो चेक कर लेंगे। चलिए तो मैंने एक बार टीम को इन्फॉर्म कर देता हूँ साउंड के लिए, ठीक है, डोंट वरी। अब सर यहाँ पे आंसर दो। तो गुरुदेव सवाल है, कोका कोला का जो खट्टा स्वाद होता है वो किसकी उपस्थिति के कारण होता है? कुछ तो होता होगा, acetic acid, phosphoric acid, hydrochloric acid या फॉर्मिक एसिड। तो यहाँ पे जरा एक एक करके देखते हैं। आदि पता नहीं कमेंट लेट क्यों जा रहे हैं, डोंट नो, चलो कोई नहीं। तो यहाँ पर आते हैं, तो M is going with B. Hello Pawan, जय हिंद बेटा। आकांक्षा बी के साथ हैं, निक हमारे सी के साथ जा रहे हैं, दिलीप कोई नहीं, गलत हो गया तो हो गया, सीखेंगे। तो जो एसिटिक एसिड है बेटा ये हमें मिलता है सिरका में। जो इंग्लिश वाले कैंडिडेट हैं सर ये कहाँ मिलेगा सर? ये मिलेगा विनेगर में। आवाज बढ़ा दूंगा, राइट। अब यहाँ पे जब मैं विनेगर की बात कर रहा हूँ तो एक बार देख लेते हैं, सिरका या विनेगर जो हम लोग अचार में इस्तेमाल करते हैं तो ऑब्वियसली किसके काम आता है सर? लंबे समय तक खाने को सुरक्षित रखता है, यानी खाने को सड़ने से बचाता है। दूसरा, अगर मैं फॉस्फोरिक एसिड पे जाऊं तो इसके बारे में अभी डिस्कस कर ही लेंगे। फिर आते हैं HCl पर। ये हमारे अमाशय में यानी कि पेट में मौजूद है, जहां पे हम लोग सर गैस्ट्रिक जूस है, जठरस की बात करते हैं। और फॉर्मिक अम्ल सर, फार्म से याद हो चुका है हमें कि क्या पे कहाँ मिलेगा, फार्म में क्या मिलता है, खेत में क्या होती हैं, चींटियां होती हैं, बिच्छू होते हैं, तो चींटियों में बिच्छुओं में सब क्या मिलता है सर, फॉर्मिक अम्ल। अब क्या बचा था, दूसरा ऑप्शन बचा था। तो सर जब हम लोग ठंडा मतलब कोका कोला की बात कर रहे हैं, यस दैट्स राइट, आकांक्षा कह रही है सर फॉर्मिक एसिड की बात करें, मीथेनोइक वो एक ही बात है, और ये आपके आंट के स्टिंग, नीटल के लीव्स में बिल्कुल, तो इन सभी जगह मिलती हैं। तो ये जो कोका कोला का सर जो खट्टा सा स्वाद है ये होता है बेटा फॉस्फोरिक एसिड के कारण। किसके कारण? फॉस्फोरिक। तो आप लोग जो ए के साथ जा रहे हैं वो गलत है। तो कितने लोग हैं जो बी के साथ गए हैं? तो हमारे शिवांशु बाबा बी के साथ थे, अदी ने विनेगर बताया था, उमाशंकर बी के साथ हैं, ओके। तो गुरुदेव सब लोग याद रखना जो बी वाले हैं केवल वही सही है, ठीक है। तो विपिन बाबा, राहुल हमारे सी बी के साथ थे। चलो सर ये भी सॉर्टेड हो गया। अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, CaC2 पानी के उपचार करने पर क्या देगा? तो CaC2 on treatment with water gives dash. तो यहां पर जो बात हो रही है CaC2 मतलब मैं कैल्शियम कार्बाइड की बात कर रहा हूं। और सर जैसे हम लोग कार्बाइड की बात करते हैं, यानी कि हम लोगों ने बहुत सारी कॉमन चीज देखी है, बनाना सब लोग परचेज करके लाए होंगे कभी ना कभी, केले। तो जब हम लोग केले लेके आते हैं तो सर हमने देखा है कि भाई साहब ठेल पे जो केले रखे हुए हैं वो कुछ ग्रीनिश कलर के हैं।
मतलब यहाँ से ये समझ में आया कि सर केले जो हैं वो कच्चे ले लिए गए थे जिनको फिर कृत्रिम रूप से या फिर आर्टिफिशियली पकाया गया, राइट। तो यहाँ पे हम लोग एक टर्म यूज करते हैं, खासकर जो यूपी वाले और बिहार वाले कैंडिडेट्स हैं और राजस्थान वाले, वो जानते हो कार्बेट कहते हैं कि कार्बेट से पका दिया गया। एक्चुअली वो कार्बेट क्या, हम लोग वहाँ पे कार्बाइड की बात कर रहे हैं, तो it is C S C two, right. So यहाँ पे जो कैल्शियम कार्बाइड की जो बात कर रहा है, अब ये पूछ रहा है सर ये वाटर के ट्रीटमेंट के साथ क्या देगा। तो अब सर देखते हैं यहाँ पर क्या आंसर होगा। सो, आपके पास ऑप्शन है मीथेन, ईथेन, इथाइलिन या एसिटिलीन। सो, अब देखो मैंने पूरा पूरा हिंट दे दिया, ये ना एग्जाम में से पूछ लेता है artificial right ripening of the fruit किससे होती है, तो आकांक्षा बिल्कुल डेट्स राइट। सो जय हमारे डी के साथ जा रहे हैं, अदी बाबा हमारे डी के साथ जा रहे हैं, शुभम हमारे ए के साथ जा रहे हैं, अंकुर इथाइलिन के साथ थे, ओके। सो यहाँ पर तिवारी विपिन हमारे डी के साथ हैं, पवन बाबा हमारे डी के साथ हैं, ओके। तो जितने भी लोग डी वाले हैं, सिर्फ डी वाले, जैसे कि अदी हो गए, इधर पवन तिवारी, तो डी फॉर देसी, हाँ <laughs> यस, तो गुरुदेव यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा डी। मैक्सिमम लोग यहाँ पे गलती करते हैं, सी के साथ चले जाते हैं। प्लीज याद रखेंगे कि कैल्शियम कार्बाइड की जब हम बात कर रहे हैं, so basically on the treatment with water it gives acetylene, और यही सर आपके artificial ripening of the fruits में काम आता है। So artificial ripening of fruits, तो फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में इसी का इस्तेमाल किया जाता है। तो जनता जनार्दन, क्या ये बात समझ में आई? तो सर अब आ जाते हैं हम लोग अपने होमवर्क क्वेश्चन के पास, क्योंकि अब हमारा कंप्यूटर के सेशन का टाइम हो चुका है। तो आप लोगों को मैं एक होमवर्क क्वेश्चन दे जा रहा हूँ, जो मैं कल फिर यहाँ पे आ, अच्छा शिवांशु आपका नाम ले लिए, चलो कोई नहीं, कल नाम लेंगे अब। सो क्वेश्चन है, green house effect is caused by dash. तो ग्रीन हाउस प्रभाव किसके कारण होता है? Nitrogen, carbon dioxide, carbon monoxide या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो इसका आप लोग देंगे आंसर आप कमेंट सेक्शन में। और जितने लोगों को अभी कंप्यूटर पढ़ना है, तो कंप्यूटर सर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। सो आप लोग और कंप्यूटर का आज थ्योरी और मैं साथ में कुछ क्वेश्चंस भी कराने वाला हूँ। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग एक चैनल है आईटीआई अड्डा, राइट, यहाँ पे आके सर हमारी अब कंप्यूटर की क्लास स्टार्ट होगी, तो जो कि हमारी साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक चलने वाली है। तो आप लोग अगर चाहें तो इस चैनल पे आ सकते हैं जहाँ पे हम लोग कंप्यूटर डिस्कस करेंगे, राइट। तो चलिए फिर अच्छे से ख्याल रखिएगा सभी लोग, प्लीज़ इसका आंसर जरूर दीजिएगा कि green house effect is caused by dash. और आप लोगों को अगर सिर्फ साइंस का बैच लेना है तो आप लोग कैसे ले सकते हैं, जरा वो भी बता दूं, क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स ना जो पूछ रहे थे सर सिर्फ और सिर्फ अगर मुझे साइंस का बैच लेना तो मैं कैसे लूँ, तो यहाँ पे सर इसका बड़ा मिनिमल प्राइस रखा हुआ है। तो आप जा सकते हैं अड्डा 247 की वेबसाइट पर, इसमें आप सेलेक्ट करेंगे ऑल कोर्सेज। अब ऑल कोर्सेज में जैसे मैं जाता हूँ, यहाँ पे जाऊँगा ए जे एग्जाम में, इधर मैं कोई भी ब्रांच, जो भी मेरी ब्रांच में ब्रांच चूज कर सकता हूँ, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर कोई भी, S S C JE, R R B JE, किसी में भी आप जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे इधर प्रेजेंट है कैप्सूल कोर्स ऑफ साइंस। अगर आपको ये नहीं दिखा तो आप व्यू पे जाके भी देख सकते हैं। तो इधर आप जाएंगे तो कैप्सूल कोर्स ऑफ साइंस। अब ये जो बैच है ना, 1600 किसी को पे नहीं करने, 1599 किसी को पे नहीं करने, आप बस बाय नाउ पे जाइए। जैसे आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक जादुई कोड लगाएंगे and that is Y seven two three. जैसे आप कोड लगाते हैं वाई सेवन टू थ्री, आपको ये बैच मिल जाएगा 367 में, जितने में कोई बुक आती है, जिसमें हम लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पूरा का पूरा कंप्लीट कर रहे होंगे, राइट, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स और एनिमेशन के साथ। साथ में अगर आप लोग और किसी पर्टिकुलर बैच का जाना चाहते हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे हम लोग आईटीआई वाले अगर कैंडिडेट्स हैं तो हम आईटीआई में यहाँ पे चूज कर सकते हैं B S P S C L electrician target batch जो कि आपका स्टार्ट हो रहा है। अगेन ये जो बैच है सेवन नाइन्टी नाइन जो आपको शो कर रहा है, अगर आप चाहते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट, अगेन आप कोड लगा सकते हैं वाई सेवन टू थ्री और जैसे आप अप्लाई करेंगे आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट, राइट। सो ये आपके हो गए बैचेस के बारे में, और सेम चीज़ डिफेंस के आप महा मेगा पैक भी ले सकते हैं। तो ये सर आपके बैचेस थे। अब हम आ जाते हैं कंप्यूटर क्लासेस पे। तो सर मिलेंगे कल, सभी लोग कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर देना कि आपका इस क्वेश्चन का आंसर क्या था। सो, कल ठीक बारह बजे मिलेंगे, ठीक है। सो, क्या कह रहे हैं सर, वॉल्यूम इंक्रीज करिए, ठीक है विकास, वो मैंने टीम को बोल दिया, अब इंक्रीज हो जाएगी। चलो ओके देन फिर बाय बाय एवरीवन, टेक केयर। हाँ अब ये जो क्लास है ना, ये वाली केवल बारह से साढ़े बारह क्लास लगा करेगी, क्योंकि साढ़े बारह से डेढ़ यानी कि ट्वेल्व थर्टी से वन थर्टी ना अपनी कंप्यूटर क्लास होती है एक्चुअली। ओके देन फिर bye bye everyone, take care, जय हिंद and yes love you all, please take care.